Hi everyone, welcome back to you me we. तो कैसे हैं आप सब? तो जी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक Lip scrub. ये है समीशा का beetroot lip lightening and brightening dark lip scrub balm. तो जी ये जो Scrub है ना, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये मेन एंड वुमेन दोनों के लिए है। देखो आजकल पॉल्यूशन कितना ज़्यादा है हम सभी जानते हैं, और अगर हम सन में ज़्यादा एक्सपोजर कर लेते हैं ना अपने स्किन को, लिप्स को, तो उससे भी हमारे जो लिप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डार्क और क्रैकी से हो जाते हैं। हॉट ड्रिंक्स अगर ज़्यादा पी लेते हैं या फिर जो लोग स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग करते हैं तो उन लोगों के अगर आप लिप्स देखोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा डार्क होते हैं। तो इसके लिए स्पेशली ये Lip balm, फेस स्क्रब्स तो हम सभी ने यूज़ करे हैं अलग अलग तरह के, बट ये है Lip scrub जो स्पेशली लिप्स के लिए ही बनाया गया है, क्योंकि जो हमारी लिप्स की जो स्किन होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो इसके लिए Scrub भी अलग ही तरह का होना चाहिए। इसके की इंग्रेडिएंट्स हैं बीट रूट, बीट रूट यानी कि चुकंदर जो रेड रेड कलर का होता है, और ये भी आप देख सकते हो बिल्कुल रेड कलर का है। ककम्बर है इसमें, लिकोराइस, टर्मरिक एंड हनी है इसमें, जो आपके ना डार्क स्पॉट्स जो लिप्स पर हो जाते हैं उनको रिमूव करता है और लिप्स को सॉफ्ट बना देता है और हाइड्रेट करके रखता है। तो काफ़ी टाइम से मैं एक ऐसा Lip scrub सोच रही थी जो स्पेशली लिप्स के लिए, और मैं एकदम ना इस Samisha Organic Lip Scrub पर पहुंची। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं इसे एक बार ट्राई करके देखूं, एंड बिलीव मी जो रिज़ल्ट आया ना, पहली बार यूज़ करते ही जो रिज़ल्ट आया वो तो अनबिलीवेबल था। तो इसको रेगुलर कम से कम वीक में ना थ्री टाइम्स यूज़ करना चाहिए अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो। सो, समीशा का मैंने इसलिए लिया क्योंकि एक तो ये ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स बनाते हैं and make in India, Indian brand है, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं, हैंड क्राफ्टेड है, वेगन प्रोडक्ट हैं, किसी भी एनिमल को हार्म नहीं किया जाता है प्रोडक्ट्स बनाने में, एंड इको फ्रेंडली इनकी पैकेजिंग होती है। तो आप पैकेजिंग भी देख लो, काफ़ी क्यूट ऐसी पैकेजिंग में मुझे प्रोडक्ट रिसीव हुआ था। सबसे पहले तो मैं आपको ना इसका हैंड पे अपना अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह का इसका टेक्सचर है। तो ये देखिए कुछ इस तरह का इसका टेक्सचर है, और जो इसके ग्रैन्यूल्स आप देख रहे हो ना, बिल्कुल बारीक बारीक से ग्रैन्यूल्स हैं। और इस तरह से आपको ना टू टू थ्री मिनट्स तक अपने लिप्स पर रब करना होता है। अभी मैं आपको लिप्स पर भी करके दिखाऊंगी। तो ये देखिए कुछ ऐसा ये होता है, बिल्कुल रेड कलर का है ये। सो, आपको इसे अप्लाई करने से पहले ना अपना फेस वॉश कर लेना है। अगर आपने कोई लिपस्टिक वगैरह लगाई हुई है ना तो उसे रिमूव कर लेना है, एंड बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी लेनी है, बिल्कुल ज़रा सा ये बीट रूट Scrub आपको लेना है और फिंगर से इस तरह दो से तीन मिनट तक आपको ना मसाज करनी है। जैसे स्क्रबिंग हम फेस पे करते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको लिप्स पर स्क्रबिंग करनी है, बिल्कुल जेंटली। एंड उसके बाद इसको एक मिनट तक आपको और ऐसे ही छोड़ देना है ताकि ये अपना काम करता रहे। एंड उसके बाद आप इसको वॉश कर सकते हैं वाटर से, या फिर आप कॉटन से भी इसको वाइप ऑफ कर सकते हैं। सो, मैंने तो कॉटन से वाइप ऑफ किया है और ये देखो आप कितना अच्छा लग रहा है, और इतने ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट से मुझे मेरे लिप्स फील हो रहे हैं ना, आ, मतलब कि अमेजिंग Scrub है ये, अमेजिंग। तो मेरे कहने से आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखो। हम लोग क्या करते हैं कि लिप्स पे ज़्यादा ध्यान ही नहीं देते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर हमारे लिप्स ड्राई हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि एक Lip balm सा वैसलीन लगा लेते हैं, तो हमें लगता है कि बस ठीक है, एनफ है। बट नहीं यार, अगर आपको Soft lips चाहिए, Pink lips चाहिए, तो आपको ना एक Lip scrub की ज़रूरत है। तो ये वाला ज़रूर ट्राई करके देखो। I got this product for rupees four ninety nine और मैंने समीशा की वेबसाइट से ये परचेज़ करा था। और अगर मैं इसकी पैकेजिंग की बात करूं तो ये काफ़ी क्यूट से ना इस जूट पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ था, जिसको हम बाद में भी आ, कुछ रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी क्यूट लगा मुझे। एंड जो ये कंटेनर है ये ग्लास कंटेनर है जो कि काफ़ी क्लासी लग रहा है, और कैप इसकी गोल्डन कलर की है, आप देख सकते हो। सो, यार मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये Lip scrub. आपके लिप्स पर जो डेड स्किन हो जाती है, अगर आप इस तरह से स्क्रबिंग करते हैं ना तो वो रिमूव हो जाती है, तो Soft lips हो जाते हैं एंड ये हाइड्रेट करके रखता है आपके लिप्स को। साथ ही साथ कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है इसके अगर आप इसे यूज़ करते हो तो, क्योंकि इसमें कोई केमिकल्स का यूज़ नहीं हुआ है, no paraben sulphates, no silicones या फिर नो मिनरल ऑयल्स, तो इसलिए इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। सारे ही इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं। तो जी इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, एक बार चेकआउट करके ज़रूर देखना समीशा का beetroot lip scrub. I hope कि आपको मेरी आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, और अगर लगी है ना तो प्लीज़ लाइक करके जाना, कमेंट करके ज़रूर बताना। और जी आप अगर इसे यूज़ कर लेते हो तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका एक्सपीरियंस इसके साथ कैसा रहा। चलो फिर मैं मिलती हूँ बहुत ही जल्द आपसे किसी नई वीडियो में। See you, you me we.